which helps to make curd from milk milk से दही बनाने में ये बैक्टिरिया help करता है हमारी now next is your how microorganisms are useful in making bread तो एक microorganism होता है जिसको हम बोलते है yeast य-e-a-s-t yeast तो ये एक टाइप की fungus होती है अब इसको क्या करते है आटे में मिलाते है अब ये क्या करते है जैसो इसको आटे में मिलाते है न ब्रेड बनाने के लिए ब्रेड के आटे में तो ये एक CO2 gas release करती है carbon dioxide अब वो carbon dioxide की वज़े से जो हमारा आटा होता न वो फूलता है इसलिए हमारी जो ब्रेड होती है इतनी fluffy होती है सो हम yeast जो की हमारी एक fungus है जो की हमारा एक microorganism है इसका use हम किस में करते है in making bread cake हमारा जो बनते है पेस्ट्री बनती है उन में use होता है ठीक है नव लेट सी सम मैडिशनल यूज ओम मैडिशनल यूज ओम मैडिशन बनाने में कैसे यूज होता है अब बिमार तो आप सभी होते हैं डोक्टर के पास जाते हैं और जब दाते हैं डोक्टर के पास वो आपका सबसे बहले थर्मोमीटर से चेक करता है भाई temperature क्या है आपको fever है या नी फिर वो आपको tablets देता है कई बार injection भी लगाता है अब जो ये tablets है ये injection है ये सब किस्से बने होते हैं microorganisms का ही यूज करके बनाए जाते है जो tablets होती है capsule होते हैं उनको बोलते हैं antibiotics अब ये antibiotics generally हमारी बनती है bacteria और fungus का यूज करके कुछ example है इनके antibiotics के streptomycin, tetracycline और thromycin ये इनके नाम है थोड़े dangerous है थोड़े difficult है बोलने में बट आगे जाके आप doctor बनेंगे तो सीख जाएंगे now अब ये जो हमारे antibiotics है जो किस्से बनी है fungus और bacteria का ही यूज करके ये क्या करती है जो microorganisms हमें disease cause करते हैं, हमें बिमार करते हैं ये उनको kill कर देती है it means there are some good microorganisms also which save us from by killing them or stopping their growth in our body okay so in this way microorganisms are used in medicine now let's see the commercial use of microorganisms commercial use means कुछ ऐसी चीज़े होती है जो हम बड़े लेवल पर बनाते है और पबलिक में उसको sell करते है वहाँ पर कैसे उस होता है अब वो कुछ चीज़े होती है alcohol, शराब, वाइन उसके बाद होता है acetic acid जिसको हम बोलते है vinegar जो हम जिसको सिर्का भी कहते है जो हम अपने हमारा अचार होता है उसमें डालते है तो ये सब बनाने में microorganism का यूज़े है